जी हाँ दोस्तों, India versus New Zealand third T twenty I मुकाबला Kolkata Eden Garden के मैदान से आएगा लाइव। आप सभी को बता दें दोस्तों इस मुकाबले के बारे में क्या होगी PLAYING 11, कैसी होगी पिच दोस्तों, साथ ही साथ टॉस कितना इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सौरव गांगुली यानी कि बीसीसीआई के अध्यक्ष ने इस पिच को लेकर क्या जानकारी दी जो सबसे अहम हो सकती है दोनों ही टीमों के कप्तानों के लिए। साथ ही साथ ये मैच जीतना क्या टीम इंडिया के लिए अब इंपॉर्टेंट है, क्या टीम इंडिया किसी बदलाव के साथ उतरेगी और कब, कहां, कैसे आप ये मुकाबला लाइव देख सकते हैं, ये सारी जानकारी आपको देने वाले हैं और बीते दोनों मैच का हाल बताएंगे जो आज के मैच के लिए आपको मददगार साबित होगा ड्रीम इलेवन टीम चुनने के लिए। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग अपडेट पा सकें। तो India versus New Zealand third T twenty I मुकाबला Kolkata Eden Garden के मैदान से लाइव। दो बीते जो मुकाबले थे वहां पर Rohit Sharma की कप्तानी का कमाल देखने को मिला, किस्मत का खेल देखने को मिला। किस्मत का खेल दोस्तों आप सभी जानते हैं किस तरीके से विराट कोहली कप्तानी में टीम इंडिया कितने टॉस हारती थी, जिसकी वजह से नतीजा भी बहुत बुरा रहता था। लेकिन विराट कोहली ने कई बार अपने बयान में यह कहा था कि हम वो टीम नहीं जो टॉस के दम पर मैच खेलने उतरती है, हम वो टीम है जो डिफेंड करना भी जानती है, चेस करना भी जानती है। लेकिन दोस्तों हकीकत यह है कि टॉस जीतने वाली टीम का ही पलड़ा काफ़ी हद तक भारी रहता है। यकीन नहीं आता तो आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का चाहे फाइनल देखें, सेमीफाइनल देखें, उससे पहले ग्रुप स्टेज के मुकाबले देखें, नाइन्टी परसेंट मैचेस वही टीम जीती है, बल्कि नाइन्टी फाइव परसेंट मैचेस टीम वही जीती है जिसने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का या बल्लेबाजी करने का जैसे पिच के हालात है वो फैसला किया है। तो अगर Rohit Sharma के बीते दोनों मुकाबले देखें न्यूजीलैंड के खिलाफ, वहां पर भी दोस्तों टॉस जीतकर Rohit Sharma ने पहले गेंदबाजी करने का ही निर्णय किया। हालांकि दोस्तों कई लोगों का यह मानना था कि Rohit Sharma उन दो मुकाबले में से जो सेकंड मुकाबला था वहां पर डिफेंड करना चाहती थी क्या नहीं, वो एक अलग बात थी। लेकिन इस मुकाबले की बात करें आज के 3rd T20I मुकाबले की, तो PLAYING 11 पर सीधा आते दोस्तों, क्योंकि PLAYING 11 हर कोई जानना चाहता है। अब काफ़ी कंफ्यूजन है दोस्तों, क्योंकि टीम इंडिया दो मुकाबले जीत चुकी है, तीसरा टी ट्वेंटी मैच औपचारिकता है, लेकिन यहां से सिर्फ औपचारिकता नहीं बल्कि निगाहें 2022 के वर्ल्ड कप तक ही हैं। तो क्या team India same PLAYING 11 के साथ उतरेगी या कुछ बदलाव भी करेगी? आपको बता दें दोस्तों कप्तान Rohit Sharma तो रहेंगे ही रहेंगे, ऐसी खबरें हैं। KL Rahul भी जो अब कप्तान की भूमिका में है वो भी रहेंगे। अब Suryakumar Yadav या Ruturaj Gaikwad में से कोई एक खेल सकता है। Suryakumar Yadav ने जितना कमाल दिखाना था अभी दिखा लिया है। Ruturaj Gaikwad दोस्तों एक ऐसा खिलाड़ी है जो आईपीएल 2021 में कोहली, रोहित, गेल, KL Rahul, संजू सैमसन, मतलब जितने भी बड़े खिलाड़ी आप उनका नाम ले लीजिए, चाहे फैफ डु प्लेसिस हो, शिखर धवन हो, Rishabh Pant हो, कोई भी हो, कितना भी बड़ा खिलाड़ी क्यों ना हो, उन सबको पीछे छोड़ते हुए इस बार आईपीएल 2021 का ऑरेंज कैप जीता था। मतलब ऑरेंज कैप जीतने अपने आप में बहुत बड़ी बात है, जो टी ट्वेंटी की सबसे बेस्ट लीग में से एक मानी जाती है। ऋतुराज उसका ऑरेंज कैप जीते थे, हाईएस्ट रनर रहे थे, तो इनको मौका मिलना चाहिए। Shreyas Iyer अगर रहते हैं दोस्तों तो अच्छी बात है, बाकी अगर Shreyas Iyer की जगह Ruturaj Gaikwad आते हैं तो ये और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता है।
और अगर बात करें विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में तो Rishabh Pant भी दोस्तों काफ़ी कुछ समय से सीरीज लगातार खेलते ही आ रहे हैं। तो सीनियर खिलाड़ी भले ही Rishabh Pant ना आते हो, लेकिन विराट कोहली, रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह, शमी जितने मैचेस इन्होंने भी खेले हैं पिछले कुछ मुकाबलों से, तो रेस्ट इन्हें भी मिलना चाहिए। तो हो सकता है कि Rishabh Pant को यहाँ पर रेस्ट मिले और Ishan Kishan यहाँ पर आज विकेट कीपर बल्लेबाज की भूमिका अदा करे। अब ये देखते हैं कि शाम को टॉस के वक्त कप्तान Rohit Sharma क्या अपनी PLAYING 11 सुनाते हैं। बाकी Venkatesh Iyer एक ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, तो Venkatesh Iyer को भी खेलना चाहिए। इनका दूसरा ही मुकाबला था, इनको और मौके मिलने चाहिए ताकि अपने आप को और कॉन्फिडेंस दे सकें। Axar Patel दे सकते हैं। बाकी Ravichandran Ashwin की जगह कई लोगों का ये मानना है कि आप Yuzvendra Chahal को आजमा सकते हैं, क्योंकि जब तक अश्विन की बल्लेबाजी आती तब तक शायद दोनों मुकाबले में उनकी बल्लेबाजी आई भी नहीं है। तो एज अ गेंदबाज दोस्तों Eden Gardens की पिच पर आपको रविंद्र, आपको यूजी चहल भी बेहतरीन काम करके दे सकते हैं। Bhuvneshwar Kumar दोनों मुकाबले में बहुत अच्छा किए, इनकी जगह पर अगर Avesh Khan आते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। Harshal Patel को तो पिछले ही मैच में मौका मिला है और Deepak Chahar विकेट चटका रहे हैं सही समय पर, तो Deepak Chahar को होना चाहिए। बाकी भुवनेश्वर की जगह Avesh Khan की अगर एंट्री होती है तो अच्छी बात है। वहीं बात करें न्यूजीलैंड की तो टिम साउदी कप्तान है, Martin Guptill, Daryl Mitchell, Mark Chapman, Glenn Phillips, Tim Seifert, James Neesham, Mitchell Santner, Adam Milne या लॉकी फर्ग्यूसन में से एक आना चाहिए। लॉकी फर्ग्यूसन ने पहले मैच में अच्छी गेंदबाजी करी थी, एडम मिल्ने ने इतना प्रभावित किया नहीं। लॉकी फर्ग्यूसन की गेंद में धार भी है और Kolkata की पिच का इनको फायदा ही मिल चुक मिल सकता है, क्योंकि पहले ये Kolkata नाइट राइडर से खेलते थे, वहां पर काफ़ी प्रैक्टिस की है, ऐसा खबरें हैं। तो लॉकी फर्ग्यूसन को आजमा सकते हैं। ट्रेंट बोल्ट और ईश सोढ़ी हो सकते हैं, क्योंकि इन्होंने यानी न्यूजीलैंड की टीम ने पिछले ही मैच में तीन बदलाव किए थे। तीनों बदलाव इनके ज़्यादा काम तो नहीं आए, लेकिन ये बदलाव कर चुके हैं और आज के मैच में भी शायद बदलाव ना करना चाहे। कप्तान को लेकर देखते हैं कि कप्तान बदला जाएगा या नहीं, क्योंकि पहले कैप्टन रोटेशन पॉलिसी को यहाँ पर लागू करते नजर आ रही थी न्यूजीलैंड की टीम, लेकिन अब देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। बाकी देखते हैं दोस्तों कि किस तरीके से यहाँ पर टीम न्यूजीलैंड यहाँ पर अपना तीसरा टी ट्वेंटी मैच जीतना चाहेगी। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया अगर आज का मुकाबला जीतती है तो Rohit Sharma की कप्तानी दोस्तों टी ट्वेंटी फॉर्मेट की आगाज इससे ज़्यादा क्या ही अच्छा हो सकता है। दो मैच जीत लिए हैं, सीरीज जीत लिए, तीसरा टी ट्वेंटी मैच जीतते ही कॉन्फिडेंस इस लेवल से लेके अगले लेवल तक पहुंच जाएगा, जो इनको बहुत मददगार साबित होने वाला है हेड कोच राहुल द्रविड़ के लिए भी। अब बात करें यहाँ पर सौरव गांगुली ने यहाँ पर पिच को लेकर क्या जानकारी दी थी और साथ ही साथ पिच किस करवट जा सकती है, ये भी एक देखने वाली बात रहेगी। तो सौरव गांगुली ने जो दोस्तों बात कही वो कहा है कि यहाँ पर Kolkata में होने वाले तीसरे और आखिरी टी ट्वेंटी में ओस एक बड़ा फैक्टर होगा और दोनों ही टीमों के इससे सावधान रहना होगा। ओस की समस्या कोई नई समस्या नहीं है, इससे जयपुर और रांची में भी दो चार होना पड़ा है, जहां एंटी ड्यू स्प्रे से काम चलाना पड़ा था और अब नौबत Kolkata में भी उसी स्प्रे के इस्तेमाल की है। गांगुली ने इस समस्या की ओर ध्यान ईडन के क्यूरेटर सुजान मुखर्जी और सीएबी के अध्यक्ष अभिषेक डालमिया के साथ पिच का जायजा लेने के बाद दिलाया। सौरव गांगुली ने कहा कि Kolkata की पिच पहले पहले अच्छी थी, जैसे कि आमतौर पर Eden Gardens की पिच होती है, लेकिन इस बार ओस एक बड़ा फैक्टर होगा। लेकिन अब देखते हैं कि मैच में क्या होता है। ओस के चलते जयपुर और रांची टी में न्यूजीलैंड की गेंदबाजों को स्ट्रगल करते देखा गया था। जी हाँ दोस्तों, वहीं पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 20-25 रन एक्स्ट्रा बनाने में कामयाब हो रही थी, जिससे पिच, जिससे मैच में बने रहना उनके लिए आसान था। अब ईडन पर दोस्तों रन चेस करने वाली टीम का अच्छा रिकॉर्ड रहा है। रन चेस करते हुए टीम ने यहाँ पर सात मैच में से पाँच जीते हैं। भारत ने Kolkata में आखिरी टेस्ट टी आखिरी टी वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेला था, जिसे उसने पाँच विकेट से जीता था। साल दो हज़ार अठारह की शायद वो बात है। अब आते हैं दोस्तों Rohit Sharma के रिकॉर्ड की तरफ, जो Rohit Sharma आज के मुकाबले पर कमाल कर सकते हैं। बाकी यही आपके लिए सबसे बड़ा फैक्टर साबित हो सकते हैं। Eden Gardens के मैदान पर ही दोस्तों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2016 का फाइनल मैच खेला गया था वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच। वहां पर इंग्लैंड ने दोस्तों हार का सामना करा था। वेस्ट इंडीज की कार्लोस ब्रेथवेट ने चार छक्के लगाए थे बेन स्टोक्स के ओवर में, वो आप सभी को याद ही होगा। भारत ने इसी मैदान पर अपना पहला टी ट्वेंटी मैच दो हज़ार ग्यारह में खेला था, तब उसने इंग्लैंड का सामना किया था, लेकिन मैच में छह विकेट से हार झेलनी पड़ी थी। यानी टीम इंडिया के लिए मैच फायदे, ये मैदान फायदेमंद भी हो सकता है और बुरा भी साबित हो सकता है। Eden Gardens पर फिर भारत ने साउथ अफ्रीका का सामना किया। साल दो हज़ार पंद्रह में उस सीरीज का तीसरा टी ट्वेंटी मैच बिना कोई गेंद फेंके रद्द कर दिया गया था, टॉस तक नहीं हो पाया था। मतलब ये सब तो चलता रहता। बात करें दोस्तों, टीम इंडिया ने इस मैदान पर पिछला टी ट्वेंटी मैच वेस्ट इंडीज के खिलाफ साल दो हज़ार अठारह में खेला था, तब भारत ने पांच विकेट से जीत दर्ज करी थी। चार नवंबर दो हज़ार अठारह को खेले गए मुकाबले में वेस्ट इंडीज टीम आठ विकेट पर एक सौ नौ रन ही बना पाई और भारत ने तेरह गेंद रहते ही हासिल कर लिया था। कुलदीप यादव को मैन ऑफ द मैच चुना गया था, तेरह रन देकर तीन विकेट झटके थे। कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने दोस्तों यहाँ पर कई मुकाबले जितने भी खेले हैं लगभग फील्डिंग का ही फैसला किया है, टॉस जीतकर। तो बाकी आज Rohit Sharma के कंधों पर दारमदार रहेगा कि वो किस ओर जाते हैं। तो यानी कि दोस्तों देखा जाए ये मैदान किसी भी करवट बैठ सकता है और Rohit Sharma का इस मैदान पर रिकॉर्ड बल्लेबाजी का बहुत अच्छा है। बाकी न्यूजीलैंड के सामने गेंदबाजी की अगर देखा जाए और टीम इंडिया की बल्लेबाजी देखी जाए तो रा-, रोहित राहुल में से दोस्तों आप किसी एक को कप्तान बना दे तो आपको ज़्यादा पॉइंट्स मिलने के आसार रहेंगे। बाकी PLAYING 11 आने पर ही आपको हम PLAYING 11 अपनी बताएंगे ड्रीम इलेवन की जो आप चुन सके। बीते दो मुकाबले में देखा जाए तो राहुल, रोहित राहुल का बल्ला सही चला है, Suryakumar Yadav भी चमके, साथ ही साथ Rishabh Pant दोनों मैच में फिनिशर की भूमिका अदा करते नजर आए। आज का मुकाबला दोस्तों आप Star Sports Network, Disney plus Hotstar app पर लाइव देख सकते हैं। फैंस को कंफ्यूजन है कि कब शुरू होता है मैच, तो साढ़े छह बजे होता है टॉस और सात बजे शुरू होता है मैच, यानी पहली गेंद सात बजे से ही देखने को मिलती है। तो आज का मुकाबला Eden Gardens के मैदान से सौरव गांगुली करेंगे घंटा बजाकर मैच की शुरुआत, जो कि वहां की प्रथा है, जो कि दो साल बाद टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का मुकाबला होता नजर आएगा, क्योंकि दो कोविड से पहले ही मुकाबले हुए थे इंटरनेशनल के। देखते दोस्तों आज के मैच में कौन बाजी मारता है, इंडिया या फिर न्यूजीलैंड। दो मैच इंडिया जीत चुकी है, तीसरा मैच औपचारिकता है, कौन लगता है बाजी मारेगा और कितने बदलाव के साथ टीम इंडिया उतरेगी। डिस्क्रिप्शन में हमने टीम इंडिया की स्क्वाड और PLAYING 11 भी दे रखी है, आप कॉमेंट्स करके जरूर बता सकते हैं। Next9sports की रिपोर्ट।